चेक करो बेटा, आवाज़ आ रही है क्या? एक बार चेक कर लो, ऑडियो वीडियो क्लियर है तो स्टार्ट करते हैं। ज़्यादा चिल्ला नहीं पाऊँगा मैं, थोड़ा सा गला बैठा हुआ है। अगर ऑडियो वीडियो क्लियर है तो एक बार बता दो, स्टार्ट करेंगे। जल्दी बता दो बेटा, थोड़ा सा गला बैठा हुआ है, है ना? हाँ। कैसे हो सब लोग? बेटा गला ठीक होने के लिए एक आध दिन क्लास ना हो तभी ठीक होगी। हाँ, रुपेश नाम का बदमाश बच्चा कल एब्सेंट था ना, मुझे ऐसा लगा। चलें स्टार्ट करें, फिर कम पढ़ेंगे? नहीं, पूरा पढ़ेंगे। आज न्यूट्रॉन में भी तो पढ़ा है मैंने। चलें बेटा स्टार्ट करें। गला थोड़ा सा दुख रहा है, कोई बात नहीं, स्टार्ट करते हैं। ठीक है, कल के लेक्चर में क्या पढ़ा था मुझे आप चैट में बताना। कल के लेक्चर में क्या पढ़ा था बताना जल्दी से, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। आप में से सब बच्चों को मल्टीपल एलील समझ में आया था क्या? बताओ, मल्टीपल एलील वाला समझ में आ गया था? जल्दी बताओ बेटा, जल्दी बताओ। मल्टीपल एलील समझ में आ गया था? जल्दी बताओ। स्टार्ट करें बेटा, जल्दी बता दो, स्टार्ट कर लेते हैं एक बार फटाफट से। ठीक है, हमने क्या क्या पढ़ा है एक बार मेरी तरफ बहुत ध्यान से देखेंगे और बहुत ध्यान से सारी चीजें पढ़ेंगे, बिल्कुल परेशान नहीं होंगे, एकदम ध्यान से पढ़ो, सारा समझ में आएगा। ठीक है, फिर से रिवाइज करूँगा वर्बली, एक बार ध्यान से सुनोगे सारा समझ में आएगा, फिर आगे पढ़ाऊँगा। मैंने आपको ये बताया था एक टॉपिक होता है जिसे हम जीन इंटरेक्शन बोलते हैं। जीन इंटरेक्शन का क्या मतलब होता है बताओ? जीन इंटरेक्शन का मतलब होता है कि दो जीन के प्रोडक्ट आपस में इंटरेक्ट करते हैं, आपस में क्या करते हैं? इंटरेक्ट करते हैं, उसे जीन इंटरेक्शन कहते हैं। ठीक है, जीन इंटरेक्शन दो टाइप का होता है, एक जिसमें सिंगल जीन लोकस इन्वॉल्व हो और एक जिसमें एक से ज्यादा जीन लोकस इन्वॉल्व हो। सिंगल जीन लोकस को कई बार मोनो हाइब्रिड भी बोल सकते हैं क्योंकि एक कैरेक्टर के लिए बात हो रही है।
अगर एक ही कैरेक्टर या एक जीन लोकस इन्वॉल्व होता है तो उसे कहते हैं gene interaction of single gene locus. मैंने आपको बताया था कि उसमें एक चीज़ होती है डोमिनेंस। डोमिनेंस जो होता है वो मेंडल के अनुसार होता है। डोमिनेंस क्या होता है? मेंडल के अनुसार होता है बेटा, मेंडल के अनुसार होता है। उसे हम क्या बोलते हैं? डोमिनेंस बोलते हैं। उसे हम क्या बोलते हैं? डोमिनेंस बोलते हैं, जो मेंडल के अनुसार होता है। किसके अनुसार होता है? मेंडल के अनुसार। उसके बाद हमारे पास हमने आपको इनकम्प्लीट डोमिनेंस पढ़ा दिया, को डोमिनेंस पढ़ा दिया, मल्टीपल एलील पढ़ा दिया। अब मैं आपको प्लियोट्रॉपी पढ़ाऊँगा और प्लियोट्रॉपी के बाद ध्यान से सुनेंगे, प्लियोट्रॉपी के बाद दो जीन इंटरेक्शन पढ़ाऊँगा, ठीक है? तो स्टार्ट कर लेते हैं। आप मुझे जरा बस इसके आंसर देते चलो। मुझे बताओ इनकम्प्लीट डोमिनेंस में, इनकम्प्लीट डोमिनेंस में F2 में फिनोटिपिक रेशियो और जीनोटिपिक रेशियो क्या आती है? जल्दी से चैट में लिख दो, जल्दी से चैट में लिख दो। टेस्ट का सिलेबस बेटा जीन इंटरेक्शन तक आएगा, पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस तक। One is to two. Nizam Alam बेटा प्रोटोन 2.0 शायद नहीं आएगा क्योंकि आपको इसी में पढ़ना पड़ेगा। इसी में जो भी बैकलॉग हुआ पूरा करो। Number of phenotype is equal to number of genotype, ठीक है। एग्जाम्पल बताओ जरा फटाफट से मुझे एग्जाम्पल बताओ इनकम्प्लीट डोमिनेंस का। इनकम्प्लीट डोमिनेंस का एक तो है डॉग फ्लावर, दूसरा कौन सा है? दूसरा कौन सा? मिराबिलिस जलापा, जिसे फोर ओ क्लॉक प्लांट कहते हैं, ठीक है। संडे टेस्ट है, यस, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं को डोमिनेंस में क्या होता है? को डोमिनेंस में क्या होता है? दो जीन ऑफ सेम लोकस, दो जीन ऑफ सेम लोकस पूरी तरीके से एक्सप्रेस करती है। को डोमिनेंस का उदाहरण क्या है? एग्जाम्पल याद करो। को डोमिनेंस का जो एग्जाम्पल है वो क्या था? ब्लड ग्रुप था। क्या था हमारे पास? ब्लड ग्रुप। उसमें भी कौन सा blood group? A B blood group. A और बी ब्लड ग्रुप में क्या डिफरेंस होता है? एंटीजन का। एंटीजन क्या है वहाँ पर? शुगर पॉलीमर है। ए एंटीजन और बी एंटीजन में डिफरेंट शुगर पॉलीमर है, अलग तरह का शुगर की चेन है। ए बी ब्लड ग्रुप में ए और बी एंटीजन दोनों होते हैं। ब्लड ग्रुप किसका किसका एग्जाम्पल है? एक डोमिनेंस का, एक को डोमिनेंस का और एक मल्टीपल एलील का। ब्लड ग्रुप की टोटल एलील कितनी होती है? तीन। ब्लड ग्रुप में कितने जीनोटाइप होते हैं? छह। और फिनोटाइप कितने होते हैं? चार। याद आ रहा है? याद आ रहा है बेटा? याद आ रहा है? हाँ, मैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन अरेंज करता हूं बेटा आपके लिए। हुसैन क्या लिख रहा है बेटा? हाँ वही रिवाइज कर रहा हूं ना। मल्टीपल एलील क्या होती है? किसी भी कैरेक्टर की किसी भी कैरेक्टर, कैरेक्टर मतलब मान लो आई कलर हो गया, किसी भी कैरेक्टर की अगर दो से ज़्यादा एलील किसी पॉपुलेशन या जनसंख्या में प्रेजेंट हो, उसे हम क्या बोलते हैं? मल्टीपल एलील बोलते हैं। उसे हम क्या बोलेंगे? मल्टीपल एलील बोलेंगे। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? किसी भी कैरेक्टर की अगर दो से ज़्यादा एलील प्रेजेंट है तो उसे हम क्या बोलते हैं बेटा? मल्टीपल एलील बोलते हैं। क्लियर है? उसको हम क्या बोलेंगे? मल्टीपल एलील बोलेंगे। सही है? ठीक है? मुझे बताओ मल्टीपल एलील में क्या सेम होता है? कैरेक्टर सेम होता है, क्रोमोसोम नंबर सेम होता है, लोकस सेम होता है। क्या अलग होता है? एक से ज़्यादा ऑर्गेनिज्म में पढ़ते हैं। ठीक है? मल्टीपल एलील में दो से ज़्यादा एलील अगर किसी कैरेक्टर की हो, किसमें? इंडिविजुअल में, पॉपुलेशन में, पॉपुलेशन में, उसे मल्टीपल एलील कहते हैं। अब आओ मैं प्लियोट्रॉपी समझाऊँगा आपको। मैं स्टार्ट कर रहा हूँ प्लियोट्रॉपी समझाना। पूरा फोकस करो प्लियोट्रॉपी को समझने के लिए, ध्यान से सुनेंगे। सबसे पहले प्लियोट्रॉपी की डेफिनेशन। डेफिनेशन ये है कि व्हेन, ध्यान से सुने बेटा, what is definition of pleiotropy, what is definition of pleiotropy, सुन लो ध्यान से। When one gene produce multiple phenotype, ध्यान से सुनना, मेरी तरफ़ देखें सारे बच्चे। आपके पास ये सेल है, सुन लो ध्यान से, आपके पास ये जीन है, ये क्या है? जीन। जीन से क्या बनती है? ये बन गई प्रोटीन, इसको क्या बोलते हैं? जीन प्रोडक्ट, सही है। और वो क्या करता है? कंट्रोल करता है क्या? वन फिनोटाइप। क्या कंट्रोल करता है? एक फिनोटाइप कंट्रोल करता है। मैंने यहाँ पर क्या लिखा है? जीन। मैंने यहाँ पर लिखी है प्रोटीन, और मैंने यहाँ पर बोला है कि ये एक फिनोटाइप कंट्रोल करता है। इधर ध्यान दो बेटा, एक फिनोटाइप कंट्रोल करता है, ये नॉर्मल केस है। ये क्या है? नॉर्मल केस है, नॉर्मल केस। प्लियोट्रॉपी में क्या होता है सुनना, ये जीन है, ये जीन है, इससे हमारे पास कितनी प्रोटीन बनती है? एक ही प्रोटीन बनती है। तो जीन प्रोडक्ट एक ही बना है, जीन प्रोडक्ट क्या बना है? एक बना है। और वो क्या करेगा? वो कंट्रोल करेगा क्या? ध्यान दो, वो कंट्रोल करेगा क्या? कंट्रोल कितने phenotype? Control many phenotype, many phenotype. इसका मतलब ये हुआ, what is pleiotropy? Pleiotropy का मतलब है कि एक जीन अगर एक से ज्यादा फिनोटाइप बनाए, उसके लिए क्या एक जीन, ध्यान से सुनेंगे, क्या एक जीन मल्टीपल प्रोडक्ट बनाती है? नहीं। क्या मल्टीपल प्रोडक्ट का मतलब मल्टीपल प्रोटीन बनाती है? नहीं। जीन क्या करती है? एक ही प्रोडक्ट बना रही है। जीन क्या कर रही है? एक प्रोडक्ट बना रही है। एक प्रोडक्ट का क्या मतलब हुआ? कोई एक प्रोटीन बना रही है। वो कंट्रोल कर रहा है क्या? मैनी फिनोटाइप। वो कंट्रोल करता है मैनी फिनोटाइप, मैनी फिनोटाइप। मैं एक एग्जांपल से आपको समझाता हूं, ध्यान से सुने। मान लो आपके पास कोई सबस्ट्रेट है, मैं एग्जांपल से समझाऊंगा आपको, मैं एग्जांपल से समझाऊंगा, इधर ध्यान देंगे सारे बच्चे, कोई कुछ लिखेगा नहीं, सिर्फ समझेंगे। मैंने क्या किया, एक अमीनो एसिड बनाया, इधर देखें सारे बच्चे, ये कार्बन लिखी, ये COH लिखा, यहां पे मैंने NH2 लिखा और यहां पर H लिखा। यहां पर जहां R group है, इस R group की जगह अगर मैंने CH3 लिखा है तो हम कहेंगे इसे एलानिन। अगर मैंने यहां CH3 लिखा है तो इसको हम क्या बोलेंगे? अगर CH3 लिखा है तो इसको हम क्या बोलेंगे? एलानिन बोलेंगे। सही है सर। अब मैं इस CH3 पर ध्यान दो बेटा, मैं इस CH3 पर CH2 कर दूं और बेंजीन की रिंग जोड़ दूं, इसको मैंने क्या बोल दिया? फिनाइल एलानिन बोल दिया। मतलब अगर यहां CH3 था तो एलानिन था, एक हाइड्रोजन कम करके फिनाइल ग्रुप जोड़ दिया तो क्या बोला? फिनाइल एलानिन बोला। अब मैंने क्या किया, ध्यान से सुनना बेटा, अब मैंने क्या किया है, सुनना ध्यान से, मैंने यहां पर फिनाइल एलानिन लिख दिया, ठीक है सर। अब मैंने क्या किया, एक एंजाइम लिया, ध्यान दो बेटा, मेरे पास एक जीन थी, ये, ये जीन थी, इस जीन ने एक प्रोटीन बनाई है जो एंजाइम है, एक प्रोटीन बनाई है जो एंजाइम है। इस एंजाइम का नाम है, इस एंजाइम का नाम है हाइड्रोक्सीलेज।
हाइड्रोक्सिलेज क्या करता है? ऐड करता है OH ग्रुप। हाइड्रोक्सिल ग्रुप किसको कहते हैं? OH ग्रुप। उसकी वजह से हमारे पास एक दूसरा अमीनो एसिड बन जाता है। कैसे बताता हूं। आपने यहां पर क्या लिखा? CH2 और यहां पर बेंजीन की रिंग, यहां पर आपने क्या लिख दिया? OH ग्रुप जोड़ दिया, मतलब इस पोजीशन पर OH ग्रुप जोड़ा, तो अमीनो एसिड का नाम क्या रखा? टायरोसिन। अब ये टायरोसिन क्या करेगा? अलग-अलग चीजें बनाएगा। जैसे सबसे पहले ये बनाता है मेलानिन। क्या है? मेलानिन। उसके अलावा ये बनाता है थायरोक्सिन। आपने थायरोक्सिन सुना है हार्मोन टी थ्री टी फोर वाला। उसके अलावा ये बनाता है डोपामीन। डोपामीन सुना है? हाँ सर सुना है। उसके अलावा ये बनाता है एड्रीनलिन। बहुत ध्यान से पूरी बात सुनो। हमारे पास ये अमीनो एसिड है, ये एक अमीनो एसिड है। अब क्या हुआ, इस जीन ने एक प्रोडक्ट बनाया एंजाइम, इस एंजाइम का नाम हाइड्रोक्सिलेज है। इस एंजाइम ने यहां पर इस बेंजीन की रिंग पर OH जोड़ दिया, तो अमीनो एसिड का नाम क्या हो गया? टायरोसिन। अब ये अमीनो एसिड ये चार प्रोडक्ट बना सकता है। अब अगर मैं आपको ध्यान से बोलूं, ये बात समझ सको आप, ये जो जीन है ये प्लियोट्रोपिक जीन है। Why this gene is known as pleiotropic gene? क्योंकि इस जीन से प्रोडक्ट तो यही बन रहा है, ये एक सिंगल प्रोडक्ट बन रहा है, पर इसकी वजह से ये चार प्रोडक्ट बन रहे हैं, चार अलग-अलग फिनोटाइप आ रहे हैं। तो हमने यहां पर यही लिखा है कि एक जीन अगर मल्टीपल फिनोटाइप बनाए, ये कैसे हो सकता है? एक जीन मल्टीपल प्रोडक्ट नहीं बनाएगी, एक जीन एक प्रोडक्ट बनाएगी, वो कई चीजें कंट्रोल करेगा। इसे कहते हैं प्लियोट्रॉपी। समझ आया? What is pleiotropy? एक जीन नॉर्मल जिंदगी है, ये मेंटोस जिंदगी है। नॉर्मल जिंदगी में क्या होता है, एक जीन एक प्रोडक्ट बनाती है, उससे एक फिनोटाइप कंट्रोल होता है। लेकिन हमारे पास ये वाली जीन कौन सी जीन है? Pleiotropic gene. Pleiotropic gene क्या करती है? एक प्रोडक्ट बनाती है और वो मैनी फिनोटाइप कंट्रोल करता है। ऐसा कैसे पॉसिबल है? ऐसा कैसे पॉसिबल है कि वो जो जीन है, how it is possible, ध्यान से सुनेंगे, how it is possible ये कैसे पॉसिबल है? तो आप लिखोगे product of product of pleiotropic gene, product of pleiotropic gene, pleiotropic gene का जो प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट ऑफ प्लियोट्रॉपिक जीन, जो प्लियोट्रॉपिक जीन का प्रोडक्ट है, प्लियोट्रॉपिक जीन का जो प्रोडक्ट है हमारे पास, प्रोडक्ट है प्लियोट्रॉपिक जीन का। How it is possible? Product of pleiotropic gene क्या है? Is enzyme which control initial step of metabolic pathway. मतलब क्या हुआ समझो, मान लो आपके पास कोई कंपाउंड एस है, वो कन्वर्ट हुआ है S1 में, फिर वो कन्वर्ट हुआ है S2 में, S2 convert हुआ है S3 में, S4 में। इसकी वजह से कोई फिनोटाइप आ रहा है, फिनोटाइप मतलब कोई कैरेक्टर दिख रहा है, इसकी वजह से कोई कैरेक्टर दिख रहा है, हो सकता है इसकी वजह से भी कोई कैरेक्टर दिख रहा हो। तो यहां पर एंजाइम मान लो E1 है, E1, यहां E2 है, यहां E3 है, यहां E4 enzyme है। तो ये वाला जो एंजाइम है ना, ये वाला एंजाइम जिस जीन से बनेगा, इसकी वजह से ये फिनोटाइप ये और ये आ रहे हैं, क्योंकि अगर ये एंजाइम नहीं होगा तो S1 नहीं बनेगा। तो किसी भी मेटाबॉलिक प्रोसेस में, किसी भी मेटाबॉलिक प्रोसेस में जो शुरुआती एंजाइम होते हैं वो जिस जीन से कंट्रोल होते हैं उन्हें प्लियोट्रॉपिक जीन बोल सकते हैं, क्योंकि अगर ये एब्सेंट होगा तो ये भी नहीं बनेगा, ये भी नहीं बनेगा, ये भी नहीं बनेगा। यही चीज हमने यहां करी। फिनाइल एलानिन जो है, फिनाइल एलानिन को टायरोसिन में कन्वर्ट करने के लिए ये एंजाइम चाहिए। ये एंजाइम जो जीन बनाती है उसे प्लियोट्रॉपिक जीन कहते हैं, जो क्या ऐड करता है, OH ग्रुप। अब ये टायरोसिन ये बहुत सारे प्रोडक्ट बनाता है, अगर ये जीन में म्यूटेशन हो जाए तो टायरोसिन नहीं बनेगा और ये प्रोडक्ट नहीं बनेगा। समझ आया? समझ आया नहीं आया? बोलो बेटा। सुधीर गुप्ता जी तुम बात कर रहे थे, समझ कैसे आएगा तुम्हें? समझ आएगा कैसे? तुम्हें कई साल लगेंगे डॉक्टर बनने में, ध्यान रखना। मैंने तुझे क्या समझा है? मैंने कहा कि एक प्रोसेस होता है, इधर देख, इधर ध्यान से समझ, ये एक सब एक एस है, एस वन में कन्वर्ट हो रहा है, एस टू में, एस थ्री और एस फोर में। एस थ्री की वजह से कुछ कलर आता है, इसकी वजह से हाइट आता है, इसकी वजह से कोई और कैरेक्टर आता है। अगर ये एंजाइम ना हो तो इनमें से कुछ भी नहीं बनेगा। तो अगर आप ध्यान से देखो, ये प्रोडक्ट एक से ज्यादा फिनोटाइप कंट्रोल कर रहा है, तो इस प्रोडक्ट को जिस जीन ने बनाया उसे प्लियोट्रॉपिक जीन कह रहे हैं। प्लियोट्रॉपिक जीन का एग्जाम्पल है एक डिजीज, एग्जाम्पल है एक disease, example is a gene which form, क्या बनाता है? Hydroxylase enzyme. अब तुम्हें हाइड्रोक्सिल ग्रुप नहीं पता, मुझे बता OH ग्रुप को क्या बोलते हैं? हाइड्रोक्सिल बोलते हैं। तो अगर देख इधर देख, अगर यहाँ CH3 होता तो क्या बोलता? सर एलानिन बोलता। CH3 की जगह यहाँ CH2 आ गया, बेंजीन की रिंग, क्या बोलेगा? सर फिनाइल एलानिन बोलेंगे। फिनाइल एलानिन पे यहाँ OH ग्रुप जोड़ने वाले एंजाइम का नाम हाइड्रोक्सिलेज है। इसकी वजह से तुम्हारे को कलर मिलता है, थायरोक्सिन हार्मोन बनता है, डोपामीन बनता है, एड्रेनलिन बनता है। इसका मतलब अगर ये जीन गड़बड़ हो जाए ना तो ये कुछ भी नहीं बनेगा। तो एक डिजीज होती है, एक डिजीज होती है जिसका नाम पीकेयू है। ध्यान से सुनो, एक डिजीज होती है जो जेनेटिक डिसऑर्डर है। क्या है? जेनेटिक डिसऑर्डर, जिसका नाम है पीकेयू, पूरा नाम फिनाइल कीटोन यूरिया। इसमें क्या होता है? हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम एब्सेंट होता है। कौन एब्सेंट होता है? हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम एब्सेंट होता है। उसकी वजह से क्या होगा बताओ? ड्यू टू विच क्या बढ़ जाएगा? फिनाइल एलानिन बढ़ जाएगा और टायरोसिन घट जाएगा। होगा कि नहीं? नोट करने दे रहा हूं, पहले पुरानी स्लाइड दिखा रहा हूं, इधर सुन ध्यान से। प्लियोट्रॉपी क्या होता है? अगर एक जीन, हर एक जीन हमेशा एक प्रोटीन बनाती है, कोई जीन मैनी प्रोटीन नहीं बनाती। कुछ लोग इसकी गलत डेफिनेशन याद करते हैं, प्लियोट्रॉपी मल्टीपल प्रोडक्ट बनाती है, नहीं। प्लियोट्रॉपिक जीन क्या करती है? प्रोडक्ट एक ही बनाती है, उस प्रोडक्ट के अगर एक से ज्यादा इफेक्ट हो तो उसे कहते हैं प्लियोट्रॉपिक जीन। हमने ये समझाया आपको, प्लियोट्रॉपिक जीन नॉर्मली कौन से प्रोडक्ट बनाती है जो किसी प्रोसेस में शुरुआती एंजाइम होते हैं। अगर ये एंजाइम एब्सेंट हो जाएँ तो प्रोसेस में कई फिनोटाइप एब्सेंट हो जाएँगे। तो बहुत सारे ऐसे मेटाबॉलिक प्रोसेस हमारी बॉडी में होते हैं जिनमें शुरुआती एंजाइम, स्टार्टिंग वाले एंजाइम की जो जीन है उसे प्लियोट्रॉपिक जीन कह सकते हैं। प्लियोट्रॉपी की डेफिनेशन ये है कि एक जीन के कई फिनोटाइप, एक जीन एक प्रोडक्ट बनाएगी, उसके कई फिनोटाइप कंट्रोल होते हैं। For example, for example phenylalanine एक अमीनो एसिड है, उस पे OH ग्रुप जोड़ता हूं तो टायरोसिन बनता है। करने वाले एंजाइम का नाम हाइड्रोक्सिलेज, OH ग्रुप जोड़ रहा है। तो जो जीन बनाती है वो प्लियोट्रॉपिक जीन है, क्योंकि ये जो टायरोसिन है इससे कई प्रोडक्ट बनते हैं। तो अगर ये जीन एब्सेंट होगी जो OH ग्रुप जोड़ रही है तो उससे क्या होगा, वो प्रोडक्ट नहीं बनेंगे। क्लियर है?
बोलो। हाँ एक बच्चा कह रहा है, सर, ये भी हो सकता है। हाँ ये भी हो सकता है प्लियोट्रॉपिक जीन, ये भी हो सकता है। मेरी बात समझ में आ रही है? ये भी हो सकता है, ऐसी बात नहीं, पर मेरी बात समझ में आई कि नहीं बताओ। ये बात समझ में आ गई? मैंने ये बोला है कि एक जीन हमेशा एक प्रोटीन बनाती है, पर अगर एक प्रोटीन का एक से ज़्यादा इफ़ेक्ट हो, उसे प्लियोट्रॉपी कहते हैं। उसे क्या बोलते हैं? प्लियोट्रॉपी। ये कैसे पॉसिबल है ये बताया आपको। आगे चलेंगे, ये देखो, ये भी नोट कर लो, दोनों नोट करो बेटा। हो गया? पहले लिख लो, जल्दी करो बेटा, कर लो पहले इसको लिख लो, फिर बता रहा हूं, पूरा समझाऊँगा, एक बार लिख लो इसे, पहले इसे नोट कर लो, फिर अगली स्लाइड दिखा रहा हूं। ये वाली नोट कर लो, नेक्स्ट स्लाइड दिखाऊँगा। हो गया? चलो नेक्स्ट स्लाइड लिख लो। हाँ बेटा करवाते हैं, ऑर्गेनिक का कुछ कराते हैं, जल्दी करो बेटा।
मेरी बात समझ में आ रही है? फिनाइल एलानिन एक अमीनो एसिड है। देखो मेरी बात समझो सारे बच्चे, अगर किसी, देखो ये यहाँ आर ग्रुप होता है तो अमीनो एसिड होता है। अगर इस आर ग्रुप में यहाँ पर हमारे पास सी एस थ्री आ जाए तो इसे एलानिन कहते हैं। अगर सी एस थ्री की जगह एक एच टू रखकर बेंजीन की रिंग लगा दें तो क्या बोलोगे? फिनाइल एलानिन। अब इस पर OH ग्रुप जुड़ेगा तो क्या बनेगा? टायरोसिन। बोलो बेटा ये ठीक है? ये ठीक हो गया? लिख लिया? पहले बताओ, लिख लिया ये वाला? हाँ। अब सुनो जो मैं अब बताऊँगा, अब सुनना मेरी बात ध्यान से देखना सारे बच्चे, मुझे बताना। देखो मेरे पास कौन बच्चे बता सकते हैं कि इस कंपाउंड का नाम क्या है? इस कंपाउंड का नाम बता सकते हो? पायरुविक एसिड है। इस पायरुविक एसिड पर यहाँ पर NH2 add कर दिया, ऐड NH2, तो हमारे पास क्या हो गया? यहाँ पर NH2 जुड़ गया, तो ये आर ग्रुप की तरह काम करेगा। तो मेरे पास अमीनो एसिड बना एलानिन। हमने ये क्या करी है, इस प्रोसेस को कहते हैं एमिनेशन। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो अगर आप ध्यान से देखो।
देखो बेटा, ऐसे भी लिख सकते हो, मतलब ये आपने नीचे लिख दिया। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, आपको यह समझ में आ रहा है कि एलानिन की अगर डीएमिनेशन करेंगे तो पायरुविक एसिड बनेगा, यह समझ में आ रहा है कि नहीं? कितने बच्चों को यह बात समझ में आ गई कि अगर मैं एलानिन का, एलानिन का डीएमिनेशन करूंगा, डीएमिनेशन मतलब NH2 group remove करूंगा तो पायरुविक एसिड बनेगा। इतनी बात समझ में आ गई कि नहीं बताओ? इतनी बात समझ में आ गई? अरे भाई इस कंपाउंड का नाम सुन ध्यान से, ये तीन कार्बन का कंपाउंड है जहां पर यहां कीटोन है, ये सीओएच है, इसे पायरुविक एसिड कहते हैं। जहां कीटोन है वहां NH2 group जोड़ने को कहते हैं एमिनेशन। क्या अमीनो एसिड बन गया? एलानिन। तो अगर मैं उसका NH2 निकाल दूं तो क्या बन जाएगा? पायरुविक एसिड बनेगा कि नहीं बताओ? अब जरा मेरी बात सुनना ध्यान से, मेरी बात सुनना ध्यान से तुम लोग, मुझे सोच के बताना। मैं एलानिन पे, इधर देखो ध्यान से, अगर मैंने यहां पर एलानिन था, मैंने यहां पर CH2 के साथ यहां बेंजीन की रिंग लगा दी, इस कंपाउंड का नाम बताओ, अभी पढ़ा हमने, इसका नाम फिनाइल एलानिन है। बताओ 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 बेटा, फिनाइल एलानिन है बताओ, फिनाइल एलानिन। सुनना भाई, मैंने क्या किया, यहां CH2 के साथ ये फिनाइल ग्रुप जोड़ दिया। अगर मैं इसकी डीएमिनेशन करूं, अगर मैं इसकी डीएमिनेशन करूं तो मैं क्या फिनाइल पायरुविक एसिड लिख सकता हूं? अरे बोलो भाई, फिनाइल पायरुविक एसिड देखने में कैसा होगा? बिल्कुल वैसा ही लिख दो, फर्क क्या करोगे? यहां CH2 लिखकर बेंजीन की रिंग बना दो। यहां तक कोई डाउट है? अरे इतना तो समझ में आ रहा है कि नहीं भाई? एलानिन से NH2 निकालेगा तो पायरुविक एसिड बनेगा, तो फिनाइल एलानिन से NH2 निकालेगा तो क्या बनेगा? फिनाइल पायरुविक एसिड। इतना समझ में आ रहा है?
इतना समझ में आ रहा है? अब देख कहानी, इस पे कीटोन ग्रुप लगा हुआ है, इसको नाम देते हैं कीटोन बॉडीज। इसको क्या नाम देते हैं? कीटोन बॉडीज। कीटोन की वजह से इसको क्या नाम देते हैं? कीटोन बॉडीज। अब आ जाओ असली कहानी पे, लिखना नहीं कुछ भी अभी, अभी कुछ भी नहीं लिखना। मेरे पास एक अमीनो एसिड है फिनाइल एलानिन, उसको कन्वर्ट करता है एक एंजाइम टायरोसिन में। किसमें कन्वर्ट करता है? टायरोसिन में। टायरोसिन क्या क्या बनाता है बता भाई जल्दी जल्दी से। टायरोसिन क्या बनाता है? टायरोसिन बनाता है क्या? सुनना ध्यान से। एक बनाता है मेलानिन, एक बनाता है डोपामीन, एक बनाता है टी थ्री और टी फोर, और एक बनाता है एड्रीनलिन। मेरे पास इसके लिए एंजाइम चाहिए, कौन सा? ये जीन है, इस जीन को कहते हैं प्लियोट्रोपिक जीन। इस जीन से एक एंजाइम बनता है, उस एंजाइम का नाम है हाइड्रोक्सिलेज। अब मेरी बात सुने ध्यान से, एक डिजीज होती है और वो डिजीज एक जेनेटिक डिसऑर्डर है। जेनेटिक डिसऑर्डर का मतलब बच्चे से, पेरेंट से बच्चे में जाएगी, जेनेटिक डिसऑर्डर है। बहुत ध्यान से सुनना मेरी बात, मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना। हमारे पास ये फिनाइल एलानिन है, उससे बनता है टायरोसिन, उसके बाद melanin, dopamine, T three, T four, और ये मेरे पास आ गया एड्रेनलिन। ये हमारे पास क्या है? जेनेटिक डिसऑर्डर है। ये हमारे पास क्या है? ये डिजीज है, इसको हमने जेनेटिक डिसऑर्डर दिया। जेनेटिक डिसऑर्डर का नाम क्या है? पीकेयू है। क्या नाम है? पीकेयू, फिनाइल कीटोन यूरिया नाम है। सुन लो ध्यान से, phenyl ketone urea genetic disorder है। सुनना ध्यान से क्या होता है, इसमें म्यूटेशन होती है, mutation in pleiotropic gene, pleiotropic gene which produce क्या बनाती है? हाइड्रोक्सिलेज। मतलब क्या हुआ, इस जीन में म्यूटेशन हो जाती है, उससे क्या होगा? हाइड्रोक्सिलेज एब्सेंट हो जाएगा। हाइड्रोक्सिलेज एब्सेंट होने से क्या घट जाएगा? ये घट जाएगा टायरोसिन डिक्रीज, टायरोसिन डिक्रीज हो गया, उससे क्या होगा? ये चारों कम बनेंगे। पर मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, मैं आज ये क्लास में पढ़ा भी रहा था अमीनो एसिड वाले में, बेटा डोपामीन क्या होता है बताऊंगा, रुक जा भी, तू समझिए चार प्रोडक्ट बनेंगे। मैं तेरे को आज मैं न्यूट्रॉन में पढ़ा रहा था यही टॉपिक, उसमें मैं अमीनो एसिड में पढ़ा रहा था। मेरी बात ध्यान से सुनियो, मैं जो बताऊंगा तुझे। मैं ये कह रहा हूं बेटा कि मान ले टायरोसिन डिक्रीज हो गया, मैं तेरे को ये कहता हूं कि मान ले तेरे पास, ध्यान से सुन, तेरे पास आम है, आम से तू एक तो बना रहा है आम का अचार, एक बना रहा है आम की चटनी और एक बना रहा है आम की सब्जी। किसमें आम ज्यादा लगेंगे? किसमें आम ज्यादा लगेंगे? सर सब्जी में ज्यादा लगेंगे, ठीक है, इस बात में कोई डाउट है नहीं। अगर तुम्हारे पास आम की सप्लाई घटती है तो सबसे बड़ा इफेक्ट किस पे आएगा? जिसमें आम ज्यादा लगेंगे। मेरी बात समझ में आ रही है? मैं ये इस चीज इसलिए बोल रहा हूं कि ये जो है ये मेरे पास हार्मोन है, ये मेरे पास हार्मोन है, ये सब, ये सब हार्मोन है, ये पिगमेंट है। इनमें, इन चारों में सबसे ज्यादा अमाउंट में मेलानिन चाहिए होता है। तो अगर टायरोसिन कम बनेगा सबसे ज्यादा इंपैक्ट किस पे आएगा? सर मेलानिन पे आएगा। इस वजह से, इस वजह से decrease in hair and skin pigmentation होगी। आपको पता होना चाहिए हार्मोन कम अमाउंट में चाहिए, पिगमेंट ज्यादा अमाउंट में चाहिए। तुम्हारी बॉडी में मेलानिन कहां कहां पर? एक बाल में, एक दाढ़ी में, तुम्हारी दाढ़ी अभी है नहीं, आ जाएगी जब, ठीक है, एक बाल में, ठीक है, दूसरा आईज में ब्लैक होती है, और स्किन पे, तीन जगह मेलानिन होता है। तो आप, मैं ये कह रहा हूं कि अगर टायरोसिन घटेगा सबसे पहला इंपैक्ट किस पे आएगा? सबसे पहला इंपैक्ट किस पे आएगा? मेलानिन पे। तो इस वजह से बालों में और स्किन पर हेयर पिगमेंटेशन घट जाएगी। अच्छा, और क्या बढ़ जाएगा? ये बढ़ जाएगा ना, फिनाइल एलानिन बढ़ जाएगा। भाई ये एंजाइम ना होने से क्या होगा? फिनाइल एलानिन इंक्रीज हो जाएगा। इंक्रीज कहां होगा? इंक्रीज होगा ब्लड में, सुनना ध्यान से, इंक्रीज कहां होगा? इन ब्लड में। अब ये जाएगा किसके पास? गोज टू लिवर, लिवर के पास गया। लिवर ने क्या कहा? देखो लिवर क्या करता है, अमीनो एसिड में से, ये लिवर है, अमीनो एसिड में से NH2 group निकाल देता है। तो अमीनो एसिड में से वो क्या करता है? डीएमिनेशन करता है, डीएमिनेशन करता है। तो अगर मैं फिनाइल एलानिन को लिवर पे ले गया तो वो बन जाएगा फिनाइल पायरुविक एसिड। बताएंगे बच्चे आप लोग, अरे समझ में आ रहा है? लिवर क्या करता है? अमीनो एसिड की डीएमिनेशन करता है। तो फिनाइल से क्या बना दिया? Phenyl pyruvic acid. अब ये फिनाइल पायरुविक एसिड दो काम करेगा। एक तो ये न्यूरॉन को हार्म करेगा। तो न्यूरॉन को हार्म करने के लिए क्या करेगा? मेंटल रिटार्डेशन। क्या करेगा बताओ? मेंटल रिटार्डेशन करेगा। दूसरा क्या करेगा? दूसरा क्या करेगा? कम इन यूरिन। अगर किडनी में रीएब्जॉर्ब नहीं होगा तो किसमें आएगा? यूरिन में आएगा। अगर यूरिन में फिनाइल पायरुविक एसिड जो कीटोन बॉडी आए यूरिन में, तो उसे क्या बोलोगे? डिजीज को क्या बोलोगे? फिनाइल कीटोन यूरिया। आया समझ? बोलो जल्दी। बड़ा ही लिख रहा हूं भाई, इससे छोटा बड़ा नहीं लिख सकता। बेटा आई कलर में कितना मेलानिन है? बहुत कम। स्किन और हेयर में ज्यादा है ना, तो ज्यादा इंपैक्ट उस पर आएगा। फिर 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 से एक बार फिर से पूरी बात कहानी समझेंगे। इधर देखो भाई, एलानिन में से NH2 निकालोगे तो क्या बनेगा? Pyruvic acid. Phenyl alanine में से NH2 निकालोगे तो क्या बनेगा? Phenyl pyruvic acid. वो एक कीटोन बॉडी होता है। इतना डायग्राम समझ में आया? हाँ सर आ गया। कहानी यह है कि फिनाइल एलानिन बनता है टायरोसिन में, वो मेलानिन, डोपामिन ये सारा बनाता है। एक ऐसी म्यूटेशन होती है इस जीन में जिससे क्या नहीं बनता, ये एंजाइम नहीं बनता। अगर ये एंजाइम नहीं बनेगा तो टायरोसिन घट जाएगा, ये घट जाएगा। अगर ये घटा तो चारों में फर्क पड़ेगा, पर इस पे ज्यादा पड़ेगा। तो decrease in hair and skin pigmentation, phenyl alanine बढ़ जाएगा। याद ये रखना है कि अगर कोई अमीनो एसिड बढ़ जाता है, मान लो तुम तुमने बहुत प्रोटीन खा ली तो तुम्हारे ब्लड में अमीनो एसिड ज्यादा आ जाएगा, उसका क्या होगा? लिवर जाकर उसमें से NH2 group निकालकर यूरिया बनाकर किडनी से बाहर फेंकता है। तो लिवर का काम है डीएमिनेशन। तो लिवर के पास गया, लिवर ने फिनाइल एलानिन में से अगर NH2 group निकाल दिया तो क्या बनेगा? क्या बनेगा? Phenyl pyruvic acid. Phenyl pyruvic acid neuron में जाकर प्रॉब्लम करता है, ब्लड के थ्रू न्यूरॉन में, और यूरिन में भी आएगा, क्योंकि किडनी उसको रीएब्जॉर्ब नहीं करती। आपने नेफ्रॉन सुना है? हाँ सर। नेफ्रॉन में फिल्टर होगा, पुअर रीएब्जॉर्प्शन है। पुअर क्या है? रीएब्जॉर्प्शन। सर
हम लोग मिलेंगे रुके रील हम दोनों में दो बना दो है ना? ठीक है कल सुबह कल सुबह।
पहले आ जल्दी।
ठीक है बेटा, बताओ जल्दी बताओ बेटा। तो पुअर रीएब्जॉर्प्शन का क्या मतलब है कि किडनी में फिल्टर होगा लेकिन रीएब्जॉर्प्शन नहीं होगी, जो ट्यूबुलर रीएब्जॉर्प्शन होती है, तो किसमें आएगा? यूरिन में आ जाएगा, ठीक है। और क्या होगी? मेंटल रिटार्डेशन होगी। क्लियर है? बोलो, ठीक है। अरे समझ में आया नहीं आया? तो तुम्हें अगर कोई पूछता है फिनाइल कीटोन यूरिया क्या होता है, तो तुम बोलोगे ketone body phenyl aniline pyruvate urine में आता है, उसके साथ मेंटल रिटार्डेशन होती है, डिक्रीज इन स्किन और हेयर पिगमेंटेशन होती है। बैक स्लाइड दिखा रहा हूं, तुम्हें समझ आ गया? पहले बताओ तुम्हें समझ में आया? ये प्लियोट्रॉपिक जीन की म्यूटेशन है। फिनाइल कीटोन यूरिया एक जेनेटिक डिसऑर्डर है और ये क्या होती है? रिसेसिव डिजीज है। समझ आ गया? ये लिखो पहले, ये लिखो, इस चित्र द्वारा दिखाया गया है। बेटा म्यूटेशन कैसे होती है? म्यूटेशन तो कैसे भी हो सकती है, ये जेनेटिक डिसऑर्डर है, मां बाप से बच्चे में जाएगी और रिसेसिव है। अगर कोई भी डिजीज रिसेसिव है तो होमोजाइगस स्टेट में दिखेगी, हेटेरोजाइगस में? बता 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 सर, होमोजाइगस में है कि नहीं? मैं पूरा एक बार फिर रिपीट करूंगा, एक बार लिख लो, एक बार ये लिख लो, अगली स्लाइड लिख लो, फिर एक बार फिर रिपीट करूंगा। हो गया बेटा? नोट कर लो जल्दी से। मेंटल रिटार्डेशन मतलब बेटा दिमाग में न्यूरॉन में गड़बड़ हो जाएगी। बच्चे ये चैप्टर में पांच से छह लेक्चर और लगेंगे कम से कम। बड़ा चैप्टर है, इंटरेस्टिंग चैप्टर है, समझ के पढ़ोगे तभी याद होगा। जल्दी करो। डोपामीन बेटा एक तरह का हार्मोन होता है, मतलब न्यूरोट्रांसमीटर कहते हैं, न्यूरॉन्स के बीच में काम करता है। अब इसको नोट कर लो, जल्दी से नोट कर लो, जल्दी नोट करो बेटा इसे।
सही है? एक एग्जांपल और है, वो दिखाऊँगा आपको, पर एक बार पहले ये देख लो। नोट कर लो। एक बार दोबारा समझाता हूँ प्लियोट्रॉपी। ये नोट कर लिया सबने? ये वाला नोट कर लो, एक बार समझा देता हूँ फिर से। डीएमिनेशन बीटा ऑक्सीडेशन से उससे क्या फ़र्क पड़ता है बेटा? लिवर के अंदर होगी, बस इतना याद रख। तो अगर मान ले, मेरी बात सुन, तेरी डेली रिक्वायरमेंट है 100 ग्राम अमीनो एसिड की, तू 200 ग्राम खाएगा ना, वो स्टोर नहीं होता है कभी भी। वो क्या होगा, एक्स्ट्रा अमीनो एसिड हमेशा बॉडी क्या करती है, उसका अमीनो ग्रुप निकाल लेती है। है ना, अमीनो ग्रुप निकाल के लिवर बाहर फेंक देता है। तो अमीनो ग्रुप निकालने को क्या कहते हैं, डीएमिनेशन। हमेशा याद रख, अमीनो एसिड कभी स्टोर नहीं होते। ठीक है, आगे चलो। मैंने क्या समझा एक बार फिर रिपीट कर देते। अगर कोई एक जीन, ध्यान से सुने, अगर एक जीन एक से ज़्यादा फिनोटाइप कंट्रोल करे, प्लियोट्रॉपी कहते हैं। एक जीन मल्टीपल प्रोडक्ट नहीं बनाएगी, एक जीन एक प्रोडक्ट बनाएगी, वो मैनी फिनोटाइप कंट्रोल करेगी। कैसे होता है ये? होता यह है कि हमारे पास कुछ मेटाबॉलिक रिएक्शन होते हैं जिसमें कई फिनोटाइप बनते हैं। तो प्लियोट्रॉपिक जीन मेटाबॉलिक रिएक्शन के स्टार्टिंग की जीन होती है। जैसे हमने एक बताया कि फिनाइल एलानिन को टायरोसिन में कन्वर्ट करने के लिए एक एंजाइम चाहिए हाइड्रोक्सिलेज। ये एंजाइम फिनाइल एलानिन पे यहाँ OH ग्रुप जोड़ता है, तो इस एंजाइम को हम कहते हैं हाइड्रोक्सिलेज। ये एंजाइम इस जीन से बनता है, इसे प्लियोट्रॉपिक जीन कहते हैं, क्योंकि इसकी वजह से ये सारे फिनोटाइप आते हैं। मेलानिन पिगमेंट देता है, ये हार्मोन है, डोपामिन न्यूरोट्रांसमीटर है, और ये आपको पता है एक स्ट्रेस हार्मोन है एड्रेनलिन। हमने बोला है कि एक डिजीज होती है जिसे पीकेयू कहते हैं, उसमें ये जीन में गड़बड़ हो जाती है, जेनेटिक डिसऑर्डर, उसकी वजह से ये एंजाइम नहीं बनता। अगर ये एंजाइम नहीं बनेगा तो आपको समझना पड़ेगा, ये एंजाइम नहीं बनेगा तो हाइड्रोक्सिलेज नहीं बना, तो मेलानिन नहीं बनेगा। इन चारों में से सबसे ज़्यादा अमाउंट में मेलानिन चाहिए, मेलानिन नहीं बनेगा तो हेयर और स्किन की पिगमेंटेशन में फ़र्क आएगा। देखो, अगर ये एंजाइम नहीं बनेगा तो ये घट जाएगा, ये बढ़ जाएगा। फिनाइल एलानिन ज़्यादा होने से वो ब्लड में चला जाएगा, ब्लड से वो लीवर पे जाएगा, लीवर उसमें से NH2 group निकाल देगा और फिनाइल एलानिन को कन्वर्ट करेगा फिनाइल पायरुविक एसिड में। हमने यहां रिएक्शन दिखाई थी कि फिनाइल एलानिन में डीएमिनेशन करके फिनाइल पायरुविक एसिड बनाते हैं।
ये जो फिनाइल पायरुविक एसिड बना, ये बना, इसमें कीटोन ग्रुप है, आप देख सकते हैं कीटोन ग्रुप है, तो इसको हम कहेंगे ये यूरिन में आएगा क्योंकि किडनी इसको रीअब्सॉर्ब नहीं करेगी, इसलिए डिजीज का नाम फिनाइल कीटोन यूरिया है। उसके अलावा न्यूरॉन में जाकर ये इकट्ठा होता है फिनाइल पायरुविक एसिड, न्यूरॉन में भी जाता है, वहाँ ये मेंटल रिटार्डेशन करता है। तो अगर तुमसे कोई पूछे पीकेयू के सिम्टम क्या है, पहला सिम्टम है decrease in hair and skin pigmentation, दूसरा सिम्टम है मेंटल रिटार्डेशन, तीसरा सिम्टम है हमारे पास क्या, इसका यूरिन में आना, ठीक है। अगर किसी एंजाइम की वजह से मल्टीपल फिनोटाइप आ रहे हैं तो उसकी एब्सेंस की वजह से मल्टीपल सिम्टम भी आएँगे। क्लियर है? बोलो बेटा, बोलो, समझ में आ गया? समझ में आ गया ना? अब मेरी बात बहुत ध्यान से आगे सुनो, इतनी बात आपको समझ में आ गई। अब मैं यहाँ पर एक बात और बता रहा हूँ, another example of pleiotropy, another example of pleiotropy, एक है हमारे पास जीन बी, ये एक तरह का नाम है, इसकी दो एलील हैं, इसकी क्या है, दो एलील, एक कैपिटल बी है और एक स्मॉल बी है। ये किस लिए काम आती है, ध्यान सुनेंगे। ये जीन क्या करती है, ये जीन क्या करती है, कैपिटल बी वाले की बात कर रहे हैं। This gene can produce enzyme which give starch grain, जो क्या बनाता है, स्टार्च के ग्रेन बनाता है। आपको पता होना चाहिए कि स्टार्च ऐसे छोटे-छोटे ग्रेन की फॉर्म में बनता है, ग्रेन मतलब छोटे-छोटे दाने की फॉर्म में बनता है। तो मैं आपको एक चीज समझाता हूँ, सुनना ध्यान से, ध्यान से सुनना। मेरे पास, ध्यान सुनेंगे बेटा, मेरे पास अगर कैपिटल बी कैपिटल बी है तो मेरे पास जो स्टार्च ग्रेन बनेंगे वो थोड़े बड़े साइज के बनते हैं, ऐसे लार्ज साइज के स्टार्च ग्रेन बनते हैं। लार्ज साइज के क्या बने, स्टार्च ग्रेन।
ठीक है? अगर मेरे पास कैपिटल बी स्मॉल बी है और स्मॉल बी स्मॉल बी है तो यहाँ पर स्टार्च ग्रेन का साइज़ थोड़ा छोटा आ जाता है। और स्मॉल बी स्मॉल बी में स्टार्च ग्रेन का साइज़ बिल्कुल छोटा आ जाता है ऐसे ऐसे। तो ये मेरे पास क्या है? इंटरमीडिएट स्टार्च ग्रेन बन रहे हैं। और यहाँ पर क्या बन रहे हैं? वेरी स्मॉल स्टार्च ग्रेन बन रहे हैं। सर, थोड़ा सा और समझाओ इसे, अभी समझा रहा हूँ। पहले समझने की कोशिश कर मैं क्या बोल रहा हूँ। एक और एग्जांपल प्लियोट्रॉपी का एनसीईआरटी में दे रखा है। एक जीन का नाम है बी है, उसका नाम है। उसके दो एलील है, कैपिटल बी, स्मॉल बी। ये जीन क्या करती है? एक एंजाइम बनाती है जो स्टार्च ग्रेन बनाएगा। अगर ये दोनों डोमिनेंट फॉर्म में है तो बड़े स्टार्च ग्रेन बनते हैं, हेट्रोजाइगस हैं, इंटरमीडिएट बनते हैं, इससे छोटे बनते हैं। यहाँ तक समझ में आ रही है? इससे हमारे पास क्या बनते हैं? छोटे बनते हैं। ये क्लियर है बेटा? इससे हमारे पास क्या बनेंगे? छोटे बनेंगे। सुनना ध्यान से, छोटे बनेंगे। अब क्या होगा? इसकी वजह से जो पी का सीड आएगा वो राउंड आएगा। इसकी वजह से भी पी का सीड राउंड आएगा, थोड़ा छोटा आएगा। ये राउंड है, ये क्या राउंड है, और इसकी वजह से सीड जो आएगा रिंकल्ड आएगा। ये सीड कैसे आ रहा है? इसके अंदर स्टार्च ग्रेन आ जाते हैं ऐसे, तो बड़ा राउंड आ रहा है, यहां छोटा राउंड आ रहा है। तो हम यहां पर क्या बोल रहे हैं, सुनना ध्यान से, ध्यान से देखो बेटा। जीन बी का प्रोडक्ट क्या है? प्रोडक्ट is enzyme. वो एंजाइम कंट्रोल कर रहा है दो फिनोटाइप। पहला स्टार्च ग्रेन का साइज, दूसरा सीड की शेप। यही प्लियोट्रॉपी है ना। अगर कोई एक जीन एक एंजाइम बनाती है, प्रोडक्ट बनाती है, अगर वो दो फिनोटाइप कंट्रोल करे, उसको हम क्या बोलते हैं? प्लियोट्रॉपी बोलते हैं। उसको हम क्या बोलते हैं? प्लियोट्रॉपी बोलते हैं। स्टार्च ग्रेन का साइज और सीड की शेप। मेरी बात समझो, स्टार्च ग्रेन का साइज इनकम्प्लीट डोमिनेंस है, ध्यान से देख लो। इनकम्प्लीट डोमिनेंस क्यों है? क्योंकि इसका और इसका फिनोटाइप अलग है। यहां लार्ज साइज है, इंटरमीडिएट है, नहीं तो इसका इसका फिनोटाइप सेम होता। और सीड की शेप डोमिनेंस है।
तो दो अलग अलग कैरेक्टर, दो अलग अलग फिनोटाइप एक एंजाइम की वजह से जो क्या बना रहा था, स्टार्च ग्रेन कंट्रोल हो रहे हैं, उसको हम कह रहे हैं प्लियोट्रॉपी। एक बच्चा कह रहा है कि सर स्टार्च ग्रेन क्या होता है, मेरी बात सुन, स्टार्च पता है तुझे क्या होता है? हाँ, स्टोरेज फॉर्म है प्लांट में, वो किसकी फॉर्म में होती है? छोटे छोटे दाने होते हैं। हम ये कह रहे हैं अगर दोनों कैपिटल बी जीन है तो थोड़े से बड़े दाने बनेंगे, ग्रेन बड़े बनेंगे। ये किसके अंदर प्रेजेंट होते हैं? सीड के अंदर। यहाँ पर थोड़े छोटे और यहाँ पर बिल्कुल छोटे। तो ये, ये अगर आप ये देखो ना, ये वाला फिनोटाइप, ये इनकम्प्लीट डोमिनेंस है। अगर शेप देखोगे ना, ये भी राउंड है, ये भी राउंड है, तो ये तीन सीड राउंड आएँगे भैया, रेशियो क्या आएगी? तीन राउंड एक रिंकल, यहां आएगा लार्ज साइज इंटरमीडिएट ये, तो ये फिनोटाइप हो गया इसका। तो इसमें तीन फिनोटाइप आएँगे भाई, स्टार्च ग्रेन के साइज के तीन फिनोटाइप हैं, ये, ये और ये, और सीड के शेप के दो हैं, राउंड और रिंकल। तो एक एंजाइम की वजह से दो अलग अलग फिनोटाइप कंट्रोल हो रहे हैं, इसलिए प्लियोट्रॉपी है। इसका एग्जाम्पल पी है बेटा। बेटा कैपिटल बी स्मॉल बी अगर बिल्कुल इसके जैसा होता तो फिर डोमिनेंस होती ना। नोट करो जल्दी से, नोट करो बच्चे, रिपीट पूरा ही समझा दूं। एनसीईआरटी है तेरे पास, पेज नंबर अठहत्तर खोल पढ़ एक बार, मेरी बात समझ ध्यान से, पहले पूरी समझ तो आएगी समझ में। एक जीन है जिसका नाम बी है, इसकी दो अलील है, capital B small B. Capital B क्या करती है? स्टार्च ग्रेन बनवाती है। स्टार्च ग्रेन क्या होते हैं? स्टार्च के दाने, मतलब स्टार्च दानों की फॉर्म में होता है, ग्रेन की फॉर्म में। अगर दोनों कैपिटल बी है तो मेरे पास ग्रेन बड़े साइज का बनता है, एक कैपिटल बी है स्मॉल बी है तो मीडियम साइज का बनता है, और दोनों स्मॉल बी है तो कम, बिल्कुल छोटा बनता है। इसका मतलब स्टार्च ग्रेन वाला कैरेक्टर डोमिनेंस थोड़ी है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस है। दूसरा, उस स्टार्च ग्रेन की वजह से सीड में शेप आती है। तो चाहे ये वाला ग्रेन लो लो या ये वाला हो, आ दोनों में राउंड रहा है। तो अगर सीड के शेप की बात करें तो वो डोमिनेंस है, स्टार्च ग्रेन के साइज की बात करें तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस है। एक बच्चा पूछ रहा है सर साइज तो छोटा बड़ा नहीं, हम राउंड कह रहे हैं, सॉरी सीड की शेप बोल रहे हैं ना, साइज थोड़ी कह रहे हैं। सीड की शेप ये भी राउंड है ये भी राउंड है, तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस नहीं बोल सकते।
मेंडल के एक्सपेरिमेंट में ये रिजल्ट क्यों नहीं मिले? दो तीन रीजन थे। मेंडल थोड़ा सा बेटा क्या थे, लकी रहे इन मामलों में। जल्दी से एनसीईआरटी पढ़ो अपने, तुम्हारे पास पेज नंबर 78 शायद है या कहीं पर, जहां पर ये प्लियोट्रॉपी दे रखा है। एक बार चेक करो एनसीईआरटी में, जल्दी करो, जल्दी जल्दी फास्ट। बेटा what is pleiotropy? एक जीन एक प्रोडक्ट बनाएगी, अगर उसके मल्टीपल फिनोटिपिक इफेक्ट है तो प्लियोट्रॉपी है। यहां जीन क्या बना रही है? एंजाइम, उसकी वजह से दो कैरेक्टर आ रहे हैं, स्टार्च ग्रेन का साइज और सीड की शेप, इसलिए प्लियोट्रॉपी है। नहीं सारा इनकम, भाई मेरी बात सुन, ये प्लियोट्रॉपी का क्यों एग्जांपल है? क्योंकि दो कैरेक्टर आ रहे हैं। ऐसा थोड़ी अगर ये सिंपल ये आ रहा होता तो फिर प्लियोट्रॉपी होता, थोड़ी होता। ये भी आ रहा है, ये भी आ रहा है, तब प्लियोट्रॉपी है। गुलाम बच्चे तेरे को प्लियोट्रॉपी कम समझ में आया, तू सोच नहीं रहा, तू प्लियोट्रॉपी को सोचने की कोशिश नहीं कर रहा। मैं कह रहा हूं एक जीन हमेशा एक ही प्रोडक्ट बनाती है, अगर वो एक से ज्यादा कैरेक्टर कंट्रोल करे, जैसे यहां स्टार्च ग्रेन, स्टार्च के ग्रेन क्या होते हैं, तुम सीड समझ रहे हो, नहीं ग्रेन होते हैं सीड के अंदर, वो और सीड की शेप, तब होगा। सर को डोमिनेंस नहीं कह सकते, को डोमिनेंस नहीं बोलेंगे बेटा, इसमें इसमें बहुत डिफरेंस, ये देख दोनों का कैरेक्टर थोड़ी आ रहा है, है ना, को डोमिनेंस नहीं बोलेंगे। ये थ्री टू वन कैसे हुआ? क्योंकि तीन राउंड है, एक रिंकल्ड आएगा। भाई मुझे एक चीज बता, कैपिटल बी स्मॉल बी दो होंगे ना, ये एक होगा, ये एक होगा, तो ये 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 राउंड है ना, और एक रिंकल्ड है, एक दो एक आएगा यहां पर, ठीक है बेटा। क्वेश्चन डायरेक्ट आएगा प्लियोट्रॉपी का, एग्जांपल पूछेगा, एग्जांपल ऑफ प्लियोट्रॉपी पीकेयू है, स्टार्च की जीन, स्टार्च की जीन बी है, डायरेक्ट पूछेगा। साइज इनकम्प्लीट डोमिनेंस कैसे हो गया, इधर देख, ये बड़े साइज के हैं, ये थोड़े छोटे साइज के हैं, उससे छोटे हैं, और ये बिल्कुल छोटे हैं, तो इन दोनों के बीच का साइज है ये, हाँ इस वजह से, ठीक है साहिल, हाँ जल्दी करो, जल्दी जल्दी करो।
आगे चलो। जहाँ इनकम्प्लीट डोमिनेंस दे रखा वहाँ एक टॉपिक लिखा है। पहले इसे नोट करो, फिर आपको प्लियोट्रॉपी भी बता, आज पॉलीजेनिक भी बताना है और उसके साथ आपको वो भी बताना है। क्या नाम है? एक चीज़ और बतानी है आपको अभी why some gene are dominant another other are recessive बेटा ये वाली आपने स्लाइड नहीं लिखी ये वाली ये वाली लिख ली होगी। एक बार ये नोट कर लो, ये वाली। जल्दी फास्ट। चलिए आगे चलेंगे। आ जाओ। लिख लिया जल्दी बताओ। पहले नोट कर लो एक बार। नोट कर लो बेटा। रुपेश वन टू वन तुम लोग बिल्कुल ही कुछ नहीं पढ़ते हो। मैं मैं सच बता रहा हूँ। ऐसे जेनेटिक्स पढ़ेगा, कैसे आएगा? मुझे एक चीज़ बता जरा। ये डाई हाइब्रिड के क्रॉस में ऐसे कितने होंगे? सर ये एक होगा। ऐसे कितने होंगे? दो होंगे। ये ऐसे कितना हो एक? ये लार्ज साइज़ है, ये इंटरमीडिएट है, ये स्मॉल है। तो ये वन होगा, ये टू होगा, ये वन नहीं होगा। क्या हो गया तुम्हें? ऐसे पढ़ोगे? बैक स्लाइड दिखा दी बेटा, ले, जल्दी बना। लकुल लोकस कितनी बार बता दिया यार, क्या कर रहा? आगे चलो, ये वाला पढ़। सबके पास एनसीईआरटी है? सबके पास अभी एनसीईआरटी है? हाँ या ना बोलो। हाँ या ना बोलो जल्दी से, एनसीईआरटी है अभी? सचिन, मैं छोड़ दूँ चैप्टर तो कंप्लीट हो जाएगा बेटा अभी। अभी है? कोई भी ओल्ड न्यू चलेगी। नहीं है तो बेटा क्लास क्यों करता है? कौन है ये? नहीं, नो वाला। होनी चाहिए एनसीईआरटी। एनसीईआरटी में इनकम्प्लीट डोमिनेंस के नीचे एक पैराग्राफ लिखा है why some gene are dominant another is recessive नहीं ओल्ड से मतलब नहीं है। जहाँ इनकम्प्लीट डोमिनेंस दे रखा है, वहाँ जाओ। वहाँ जाओ। वहाँ एक पैराग्राफ लिखा हुआ है why some gene are dominant another are recessive पहले पढ़ो उसे। Why some gene are dominant other is recessive.
ऐसी एक चीज़ लिखी हुई है। मिली सबको? मिली? हाँ है ना? अरे हाँ या ना? मिली नहीं मिली है बताओ। पेज नंबर 76 रीड करो, देखो तुम्हें क्या समझ आ रहा है उसमें से। फिर मैं समझाऊँगा। पहले रीड करो। जल्दी शुरू हो जाओ। ऑफलाइन में पहले मैं ऐसे पढ़ाता था, पिटाई कर करके। अरे भाई, जहाँ इनकम्प्लीट डोमिनेंस दे रखा है, मिराबलिस जलापा उसी के जस्ट नीचे लिखा है। Why some gene are dominant another is recessive. Hindi वाले में भी तो वहीं दे रखा होगा। हाँ ठीक है, जीन की जगह एलीले चल जाएगा। जीन और एलीले की बात थी। चलो रीड करो एक बार, देखे तुम्हें क्या समझ में आ रहा है। जल्दी करो। हाँ हाँ जल्दी करो। एक बच्चा पूछ रहा है कि एनसीईआरटी से पेपर आएगा और किससे आएगा? पढ़ लिया सबने? पढ़ लिया? नहीं सर, हम नहीं पढ़ेंगे। यस, अब मैं जो समझाऊँगा उसको समझना। ध्यान से सुनना सारी बातें, ध्यान से सुनना। हमारे पास ये एक जीन है, या एक जीन है या अलील कह दो। इसको हमने क्या बोला? अनमॉडिफाइड बोला। इसने क्या किया? इसने एक एंजाइम बनाया।
इसने जो एंजाइम बनाया वो एंजाइम कैसा है? फंक्शनल है। फंक्शनल मतलब काम करता है। सुनना ध्यान से। Now this enzyme enzyme convert करेगा सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में। सबस्ट्रेट को किसमें कन्वर्ट कर देगा? प्रोडक्ट में। मतलब क्या हुआ? ये सबस्ट्रेट कन्वर्ट हो गया किसमें? प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गया। समझ लो, हमारे पास एक जीन है और एक एलील है जिसको हमने अनमॉडिफाइड बोला है। उसने एक एंजाइम बनाया जो फंक्शनल है, काम करता है। वो जो एंजाइम है वो एंजाइम क्या करेगा? सबस्ट्रेट को कन्वर्ट करेगा प्रोडक्ट में, किसी सबस्ट्रेट को कन्वर्ट करेगा प्रोडक्ट में, और वो जो प्रोडक्ट है वो देगा फिनोटाइप। वो क्या देगा? कोई फिनोटाइप देगा। ठीक है, अब हमारे पास इसमें म्यूटेशन हो गई। अगर किसी जीन में, अलील में म्यूटेशन होती है तो जो एंजाइम बनता है उसको क्या बोलोगे? उसको बोलोगे मॉडिफाइड अलील। उसको क्या बोलोगे? मॉडिफाइड अलील। ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। मैं ये कह रहा हूं, मैं ये यहां पर लिख रहा हूं इस बात को कि हमारे पास जो डोमिनेंट अलील होती है, जो डोमिनेंट एलील होती है वो अनमॉडिफाइड होती है और वो क्या प्रोड्यूस करती है? Produce functional enzyme. एक बात ये हो गई। अब म्यूटेशन इन अनमॉडिफाइड एलील क्या देगा? Give modified allele. अब सुनना ध्यान से, मॉडिफाइड एलील के पास क्या क्या ऑप्शन है? पहला, पहला ऑप्शन, एंजाइम जो है वो थोड़ा कम बने, लेस बने, या, या लेस एफिशिएंट बने।
कैसा बने? लेस एफिशिएंट एंजाइम बने। ठीक है, तो एंजाइम हमारे पास कैसा बने? कम बने या लेस एफिशिएंट एंजाइम बने? लेस एफिशिएंट एंजाइम बने, कम बने या लेस एफिशिएंट एंजाइम बने, है ना? तो हमारे पास ये एलील जो है मॉडिफाइड एलील है, इसने क्या बनाया? एंजाइम कम बनाया, या इसने क्या बनाया? लेस एफिशिएंट एंजाइम बनाया। इसकी वजह से क्या होगा? सबस्ट्रेट कन्वर्ट हो जाएगा प्रोडक्ट में। भाई एंजाइम कम बनेगा या लेस एफिशिएंट बनेगा पर प्रोडक्ट बन जाएगा। तो यहाँ पर नो चेंज इन फिनोटाइप, वही फिनोटाइप आएगा जो अनमॉडिफाइड का आता था। दूसरा ऑप्शन है कि हमारे पास, हमारे पास एंजाइम जो है बने ही ना, नॉट फॉर्म, या नॉन फंक्शनल बने, काम ही ना करे, तो उस केस में क्या होगा? सबस्ट्रेट कन्वर्ट नहीं होगा, नॉट कन्वर्ट इनटू प्रोडक्ट, तब चेंज होगा फिनोटाइप में। किसको किसको समझ में आई? इस केस में, इस केस में रिसेसिव बोलते हैं, नहीं तो नहीं बोलते। किसको किसको ऊपर से गई? हम क्या समझा रहे हैं पहले समझो ध्यान से। हम ये कह रहे हैं कि कोई जीन एक एंजाइम बनाती है, वो एंजाइम सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में कन्वर्ट करती है, उसकी वजह से कोई कैरेक्टर आता है, उसको हम अनमॉडिफाइड कहते हैं। ठीक है, मॉडिफाइड एलील कब बनती है? जब अनमॉडिफाइड में म्यूटेशन होती है। उसके बाद दो ऑप्शन है। कई बार क्या होता है, म्यूटेशन से ज्यादा चेंज नहीं होते, एंजाइम बनता है लेकिन कम बनता है या कम एफिशिएंट होता है। देखो एफिशिएंसी घटने का यह मतलब थोड़ी है प्रोडक्ट नहीं बना रहा है, प्रोडक्ट तो बनाएगा, प्रोडक्ट बन जाएगा, तो फिनोटाइप में कोई फर्क नहीं आएगा। लेकिन अगर एंजाइम नहीं बना या नॉन फंक्शनल एंजाइम बना, काम ही नहीं कर रहा है, उस केस में substrate not convert into product, change in phenotype occur, अब यह रिसेसिव कहलाएगा। सबस्ट्रेट मतलब यार सबस्ट्रेट रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट होता है। डायग्राम से समझाता हूं, एक चित्र द्वारा समझाता हूं, इधर देख, ये एक जीन है, इसने ये एंजाइम बनाया खूब सारे। इस जीन का नाम मान ले कैपिटल बी है, ठीक है। ये एंजाइम क्या कर रहा है? ये एंजाइम कन्वर्ट करता है इसको इसमें, ये प्रोडक्ट है, ठीक है। अब जरा समझना, इस जीन में म्यूटेशन हो गई, म्यूटेशन के बाद समझना ध्यान से, इसको मैंने मॉडिफाई लिख दिया। मॉडिफाई तभी होगा ना जब म्यूटेशन होगी। अब इसने क्या किया, इसने एंजाइम तो बनाया, या तो कम बनाए या थोड़े से लेस एफिशिएंट बनाए। ये लेस एंजाइम बनाए या लेस एफिशिएंट बनाए, दोनों केस में प्रोडक्ट बन जा रहा था, दोनों केस में सबस्ट्रेट जो था ये ये इसमें कन्वर्ट हो पा रहा था। तो इसका मतलब इसका जो प्रोडक्ट की वजह से फिनोटाइप आएगा, तो यहां पर फिनोटाइप आ जाएगा, सेम आएगा, यहां पर कोई खास फर्क नहीं आया। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि एंजाइम बने ही नहीं, नो एंजाइम, और ऐसा भी हो सकता है एंजाइम खराब बने, इसको कहोगे नॉन फंक्शनल एंजाइम। अब क्या होगा, अब, अब क्या होगा, ये सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में नहीं कर पाएगा तो वो फिनोटाइप नहीं आएगा। अब समझ में आ रहा है? अब तुम म्यूटेशन पूछोगे तो पिटाई करूँगा। कौन है ये? रुपेश, म्यूटेशन नहीं पता बेटा तेरे को? नाइन्थ में पढ़ा देते हैं यार, एनसीईआरटी की लाइन है टेंथ क्लास के रिप्रोडक्शन में, म्यूटेशन इन DNA, DNA में बदलाव को म्यूटेशन कहते हैं। तो मैं तुम्हें क्या बोल रहा हूँ, इस केस में रिसेसिव बोला जाता है, इस एलील को क्या बोलोगे? रिसेसिव। तो अगर तुम्हें यह बात समझ में आई हो, डोमिनेंट एलील क्या होती है? अनमोडिफाइड होती है, produce functional enzyme. Mutation in unmodified allele give modified allele. Modified allele is recessive कब? Recessive when it form no enzyme या नॉन फंक्शनल एंजाइम। मेरी बात समझ में आ रही है? सही है। मॉडिफाइड एलील, अब मुझे बताना, मार्क द रॉन्ग स्टेटमेंट, देखिए आपकी कितनी समझ है। Mark the wrong statement. A, all modified allele are recessive, true false? बताओ भाई, all modified alleles are true और फॉल्स? गलत है। Modified allele is recessive when it form less functional enzyme, गलत है। Modified allele is recessive when non functional enzyme, ये सही लग रहा है। क्लियर है? Mutation in unmodified allele give modified allele which is always recessive, ये भी गलत है।
आ रही है समझ? अरे समझ में आ रही है नहीं आ रही? अब मुझे बताओ, ध्यान सुनेंगे, दो एलील दे रखी है, capital T and small T, जिसमें कैपिटल टी डोमिनेंट है एंड स्मॉल टी रिसेसिव है। अगर मैं वो दे रहा हूं आपको क्वेश्चन में, क्वेश्चन में दे दिया है, तो मुझे बताओ ए टी मॉडिफाइड है, B small T less efficient enzyme, क्या सही है इसमें से? C capital T no enzyme, D small T no enzyme, कौन सा सही है बताओ? अरे कौन सा सही है? डी वाला। भाई दो एलील दे रखे, कैपिटल टी स्मॉल टी, उसमें से कैपिटल टी डोमिनेंट है, स्मॉल टी रिसेसिव है। टी मॉडिफाई हो ही नहीं सकती, डोमिनेंट है। Small T less efficient enzyme बनाएगी तो रिसेसिव नहीं हो सकती। डी आएगा आंसर इसका। भाई बी गलत नहीं है, पर अगर रिसेसिव है स्मॉल टी तो वो लेस एफिशिएंट कैसे बना सकता है? समझ आ रहा है कॉन्सेप्ट? एक पूछ रहा है सर थर्ड कैसे गलत है? रिसेसिव में वो नॉन फंक्शनल एंजाइम, ओ हाँ सही है, ये वाला सही है, ये सही है भाई। All modified alleles are recessive गलत है। Modified allele is recessive and its form less functional, ये गलत है। मॉडिफाइड एलील नॉन फंक्शनल ठीक है। Mutation in unmodified allele की ऑलवेज रिसेसिव गलत है। अब सही है, बी वाला बता दो बेटा। रिसेसिव होने के लिए उसको लेस फंक्शनल एंजाइम नहीं बनाना, नो एंजाइम बनाना है। जल्दी करो, सही है? अरे समझ में आया? लिख, लिख लो एक बार जल्दी से, तीनों स्लाइड लिखो पहले फटाफट से। ये तीनों स्लाइड पहले वाली लिखो, टाइम दे रहा हूं लिखने के लिए, जल्दी लिखो बेटा। म्यूटेशन की वजह से एवोल्यूशन होता है, एवोल्यूशन की वजह से म्यूटेशन नहीं होता। रोटी पकाते हैं खाने के लिए, उल्टा थोड़ी है।
सर मॉडिफाइड और अनमॉडिफाइड अलील क्या है? जो वाइल्ड टाइप होती है ना नॉर्मल अलील, वो अनमॉडिफाइड होती है, उसमें म्यूटेशन से मॉडिफाइड अलील बनती है। नोट करो जल्दी से, छुट्टी वाले पिटाई खाओगे। नोट करो, ये नोट करो, फिर अगला करेंगे। जल्दी बेटा, जल्दी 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 नोट करो। ये वाला भी नोट कर लो। एक बार एनसीईआरटी पढ़ लो बेटा, एक बार एनसीईआरटी पढ़ लो। अब बताओ समझ में आ गया कि नहीं? एनसीईआरटी पढ़ लो जहाँ पर बताया था। इससे पहले वाला डायग्राम ये रहा, जल्दी करो बेटा। लिख लिया सबने?
लिख ले बेटा। चलें आगे। चलो। देखो। ध्यान से सुनना। इधर देखना बेटा। ये सेल है। ध्यान से देखो बेटा, एक सेल है। ठीक है। बेटा डोपा मैंने दिया है कि पिछली क्लास में? नहीं दिया अभी। जो मैं बताने जा रहा हूँ पहले समझ ले। तेरे पास ये क्रोमोसोम है। एक क्रोमोसोम ये है। ठीक है। इस क्रोमोसोम में मान ले कैपिटल टी जीन है। इसमें स्मॉल टी है, इसमें कैपिटल आर है, इसमें स्मॉल are है। ध्यान दियो, इसका हमारे पास ये प्रोडक्ट बन गया, इसका हमारे पास ये प्रोडक्ट बन गया। ये क्या हो गया? जीन प्रोडक्ट हो गया। इस वाले से ये जीन प्रोडक्ट बना है, और इस वाले से ये जीन प्रोडक्ट बना है। मैं आपको ये समझा रहा हूं, अगर ये इसके साथ इंटरेक्ट करेगा तो एक जीन लोकस की बात है, ये इसके साथ करेगा तो सेम जीन लोकस की बात है। अगर ये प्रोडक्ट और ये प्रोडक्ट आपस में इंटरेक्ट करें तो इसे कहते हैं gene interaction of two gene locus या लोकाई बोलते हैं, एक से ज्यादा को लोकाई बोलते हैं। तो हमारे पास एक तरीके से क्या होगा, एक तरीके से क्या होगा कि हमारे पास जो दो जीन लोकस का मतलब डाई हाइब्रिड होता है, दो जीन लोकस का मतलब क्या होता है, हमारे पास डाई हाइब्रिड होता है, ठीक है। सबसे पहला ऑप्शन होता है नो इंटरेक्शन, इनके बीच में कोई इंटरेक्शन ही ना हो, मतलब ये अपना अलग काम करे, ये अपना अलग काम करे। उसके लिए वर्ड यूज करते हैं इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। क्या वर्ड यूज करते हैं? Independent assortment. Independent assortment की F2 की फिनोटिपिक रेशियो क्या आती है बेटा? फिनोटिपिक रेशियो आती है 9331। और ये किसके अकॉर्डिंग है? ये अकॉर्डिंग टू मेंडलिज्म है। अकॉर्डिंग टू क्या है? मेंडलिज्म है। आ रहा है समझ? अब सुनना ध्यान से। दूसरा ऑप्शन है मेरे पास, दूसरा ऑप्शन है जिसे हम कहते हैं एपिस्टेसिस। तीसरा ऑप्शन है कॉम्प्लीमेंट्री जीन। फोर्थ ऑप्शन है सप्लीमेंट्री जीन। और एक और ऑप्शन है जिसे पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस कहेंगे। मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूं जिसको समझने में आपको चीजें आसान होंगी। सबसे पहले आपको यह समझना है कि अगर इसका प्रोडक्ट इसके साथ इंटरेक्ट कर रहा है वो वन जीन लोकस का है, इसका प्रोडक्ट इसके साथ इंटरेक्ट कर रहा है तो दो जीन लोकस का है, जिसे डाई हाइब्रिड कहते हैं। अगर कोई इंटरेक्शन ना हो, इसको इससे मतलब नहीं है, उसे इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट कहते हैं, जिसकी F2 में फिनोटिपिक रेशियो ये आती है। लेकिन ये सारे जो हैं, ये सारे जो हैं, ये डेविएशन है मेंडलिज्म की। ये क्या है? डेविएशन ऑफ मेंडलिज्म है। इसका मतलब क्या है? इनकी फिनोटिपिक रेशियो, फिनोटिपिक Ratio in F two in F two not come nine three three one, ये बदल जाएगी। और ये सब क्या है बेटा, ये टर्म है, इनका मीनिंग बता सकते हैं, पर आपके सिलेबस में सिर्फ ये दे रखा है पॉलीजेनिक INHERITANCE। समझ में आ रहा है? बोलो, हम क्या पढ़ रहे हैं बेटा टॉपिक? हम पढ़ रहे हैं दो जीन इंटरेक्शन के बीच में। हमने कहा है, हमने कहा कि हो सकता है, हमने कहा है हो सकता है कोई इंटरेक्शन ना हो, कोई इंटरेक्शन ना हो, ऐसा हो सकता है। अगर ऐसा होगा तो उसे कहेंगे इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, और F2 की फिनोटिपिक रेशियो ये आएगी, और ये मेंडल के अकॉर्डिंग है। लेकिन, लेकिन epistasis, complementary gene, supplementary gene और पॉलीजेनिक INHERITANCE, ये जो है मेरे पास, ये जो है मेरे पास, ये इनकी रेशियो ये नहीं आएगी F2 की। ये क्या है? डेविएशन है। डेविएशन मतलब मेंडल के अलग जा रही है बात, क्लियर है? इसमें तुम्हारे सिलेबस में ये इंपॉर्टेंट है पॉलीजेनिक INHERITANCE। बोलो, तुम्हारे सिलेबस में पॉलीजेनिक INHERITANCE इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब हम ये तीन नहीं पढ़ेंगे, इनकी सिर्फ रेशियो याद करेंगे और एग्जाम्पल। सही है? हम सिर्फ ये डिटेल में पढ़ेंगे। बोलो भाई, दो जीन अगर आपस में कुछ भी रिलेट ना हो तो इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट बोलते हैं ना। हाँ सर। तो अगर, अगर, अगर कुछ इंटरेक्शन हो तो उसमें आ जाएगा ये सब, इनकी रेशियो ये नहीं आएगी। मैंने यही तो बोला था, मैंने कहा था कि जैसे इनकम्प्लीट डोमिनेंस डेविएशन क्यों है, क्योंकि F2 में थ्री इज टू वन नहीं आया, वन टू वन आया। मल्टीपल एलील क्यों डेविएशन है, क्योंकि मेंडल ने तो दो ही एलील बोली थी, यहां तो दो से ज्यादा है। प्लियोट्रॉपी क्यों डेविएशन है, मेंडल ने बोला था एक जीन एक प्रोडक्ट बनाएगी, एक फिनोटाइप देगा, इसलिए डेविएशन है। डेविएशन मतलब ख-, खिलाफ जाना। तो ये क्यों खिलाफ जा रहा है, क्योंकि रेशियो ये नहीं आएगी। ठीक है, कल एक रिकॉर्डेड क्लास लें इसकी एक्स्ट्रा, कल, कल के लिए या परसों के लिए बता दो, परसों ले लेते हैं। रिकॉर्डेड तुम्हें लाइव वाले में नहीं दिखेगा, जहाँ डीपीपी के वीडियो सॉल्यूशन है वहाँ मिल जाएगा। करोगे बेटा? लाइव एक्स्ट्रा कैसे लेंगे, तुम्हारा तो स्कूल स्कूल चलता है ना, आठ बजे के बाद थोड़ी होगी। संडे को तो बेटा वहाँ होंगे पटना में, संडे को लास्ट संडे लेनी चाहिए थी, पर वो आईज अभी भी थोड़ा सा देख लो तुम, हल्का सा इसमें सूजन है अभी, स्वेलिंग है, ये छोटी है उस वाले से, है ना। हाँ थोड़ा सा सिलेबस करा देंगे और कुछ नहीं। है ना, हमें चिंता हो रही है थोड़ा सा बस, और कुछ नहीं। करा दें? लाइव बेस्ट है, उसकी कोई इशू नहीं है, पर समझ आएगा ना, मैं तो दोनों एक जैसा पढ़ाता हूँ, है ना, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, आपको जो क्लास आएगी उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा, ध्यान रखना आएगी कहाँ पर, जहाँ डीपीपी सॉल्यूशन है। ठीक है, चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। ठीक है बेटा, बाय। ठीक है, बाय बाय।